सबी साथियों को जैहिंत, मैं आपका साथी डोक्टर सोक शर्मा, एक बार फिर से आप सब लोगों के सार, आज किस क्लास में हम प्रेपोजिशन टोपिक का रिवीजन करेंगे, टोपिक मैंने आप लोगों को पढ़ा दिया है, लगभग 10 से 15 क्लास हमने प्रेपोजिशन करेंगे, किस प्रकार एकजाम से पहले आप फटा फट रिवीजन कर सकेंगे, वो क्लास आज हम करेंगे, क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि जो भी कंडिडेट्स, इंग्लिस ग्रेड फास्ट या फिर इंग्लिस ग्रेड सेकिंड का ओनलाइन कोर्स करें, कम्प्लीट इंफॉर्मेशन आपको कोस की दे दी जाएगी, आपको डेमो क्लास भीज दी जाएगी, डेमो क्लास, नेके वल ग्रेमर की डेमो क्लास, बलकि लिटरीचर की डेमो क्लास भी आपको भीज दी जाएगी, लिटरीचर की नहीं, आपको फेनेटिक्स, फेने भी एक बिंदू को ठीक ढंग से तयार करके एकजाम में अच्छी रेंक नहीं ला सकते आपको grammar भी उतनी अच्छी पढ़नी पढ़ेगी, literature भी उतना ही अच्छा पढ़ना पढ़ेगा आपको fanatics भी उतनी अच्छे लेवल के और methods भी उतने ही अच्छे लेवल के पढ़ने पढ़ेंगे तब जाके आप बहुत अच्छी rank के साथ अपना selection ले पाएंगे आपको test, test का बहुत बड़ा रोल होता है हम हर topic के बाद test करवाते हैं आपको sample test paper फेज दिया जाएगा आप test दे के देख सकते हैं आपको लगे कि हाँ, इस प्रकार के test देने से इस प्रकार का revision करने से मेरा selection लगबग निशित है तब आप कोर्स जोइन कर सकते हैं आपको notes भेज दी जाएंगे complete notes दिये जाएंगे आपको complete notes की PDF आपको मिल जाएंगी और उन PDF का print भी ले सकते हैं कॉर्स में क्या क्या रहेगा complete syllabus आपको करवाय जाएगा grammar, literature, phonetics, methods उसके बाद आपको हर topic को हम base level से लेके advanced level तक करवाते हैं फिर उसकी exercise करते हैं यह दूसरा चरण हो जाता है बच्चा topic समझ लेता है फिर exercise करता है उसके बाद उसका test होता है test के बाद उसका video solution भी होता है और इस प्रकार से चार इस्त्रिये तयारी हम करवाते हैं और बच्चा बहुत अच्छे धंग से topic को समझ लेता है और अब आज की class सुरू करते हैं आज की class में हम preposition topic को फटा-फट आप revise कैसे करेंगे देखते है preposition को किस धंग से पढ़ा जाना चीए पहले तो यह देख लो preposition को तीन भागों में पढ़ा जाना चीए सबसे पहले preposition को इस प्रकार से पढ़ा जाना चीए कौन सा preposition किस प्रकार का relation बताता है तीक है जिस प्रकार से आपने लगा कि in the evening इस प्रकार से आप लिखते हैं in the evening तो यह in जो है यह आपको समय बता रहा है क्या बता रहा है पटए समय बताता है बहुत सारे preposition समय बताते हैं अलग-लग प्रकार के preposition, अलग-लग प्रकार के relations बताते हैं एक preposition भी अलग-लग प्रकार का relation बता सकता है तो पहले तो आपको यह पढ़ना चाहिए शामानिता यही पढ़ाय जाता है किशा 10 से लेके अब तक आप लोग इसी को पढ़ते आए हैं दूसरा होता है fixed preposition, यहां से भी question आता है, fixed preposition की भी आपको अच्छे से तयारी करनी चाहिए, कुछ verbs, कुछ adjectives, fix हैं, उनके बाद में fixed प्रकार की preposition होती है, आपको ठीक ढंग से उनको समझ लेना चाहिए, कि इसके बाद यही preposition आनी चाहिए, ठीक है, उसके बाद, expressions without preposition, प्रेपोजिशन, कुछ ऐसी होती है, जहां preposition यूज करना ही नहीं चाहिए, आप वहाँ preposition यूज कर देते हैं एक्जाम में देखेगा तीन'उप्रकार के questions आ सकते हैं, हर एक्जाम में तीन से लेगे 5 तक के preposition के questions आते हैं, ठीक है, तो तीन'उप्रकार के questions मिले वे होते ह यह जांचने के लिए होता है कि आपको preposition के relations की कितनी समझ है, यह आपको जानने का है कि आपके fixed preposition के बारे में कितना जानते हैं और यह होता है कि आपको पता है या नहीं है कि कहाँ preposition use करना है और कहाँ नहीं करना है, जिस प्रकासे बहुत साधान सा एक sentence है, इस sentence को आप हमे इस प्रकार का sentence होता है अब यहां entered into अगर आप लिख देंगे तो यह sentence क्या हो जाएगा incorrect हो जाएगा क्योंकि यहां किसी प्रकार का कोई preposition use नहीं किया जाना चाहिए तो तीनु प्रकार की चीज़ें आपको पढ़नी चाहिए है आज की इस class में हम जो revision करेंगे पहला जो हिस्सा है कौनसा जिसमें हम relation बताते हैं उसका revision करेंगे लगभग सभी prepositions को मैंने इसमें सामिल कर लिया है छोटे छोटे जो preposition है उनको भी सामिल कर लिया है सभी प्रकार के prepositions को सामिल कर लिया है तो अब शुरू करते हैं जिस प्रकार से पहला है आपको कैसे समझना इसको देखेगा revision कैसे करना है पहला जो point लिखा है मैंने वो लिखा है at 7 p.m. ये लिखा हुआ है ये आपको बता देगा जब भी आप सिर्फ इतना देखेंगे तो आपको बता देगे कि point of time के लिए at का प्रियोग किया जाता है ठीक है जिस प्रकार से आप लिख सकते हैं I get up at 6 a.m. मैं कितनी मुझे उठता हूँ 6 a.m. तो आप क्या लिखेंगे at लिखेंगे ठीक है we go to school at 10 o'clock क्या करेंगे हम at 10 o'clock तो ये पढ़ा हुआ तो आपका है ही लेकिन इससे सिर्फ आपका क्या हो जाएगा revision हो जाएगा at 7 p.m. समझते ही आप समझ जाएंगे कि इसमें निशित समय वाले सारी बातें हमें इस एक बिंदू से याद आ जानी चीए आ जाएंगे उसके बाद देखेगा at this moment at this moment इसमें आप लिख सकते हैं कि he I am in a hurry आप ऐसे लिख सकते लिखेगा I am in a hurry h u r y I am in a hurry at this moment इस समय यह भी point of time है at this moment m o m e n t हमने वे सभी एक जम्पल सामिल करने की कोशिस की है जो थोड़े से हटके है जिस प्रकार से आपने at 7 p m पढ़ा तो इस प्रकार की एक जम्पल भी जम में आ सकते हैं तो इनके साथ हमने यह भी ले लिए हैं ठीक है I am in a hurry at this moment at this moment हो सकता था तो आपके दिमाग में हुआ यह भी आ जाने चीए at that moment भी हो सकता था क्या हो सकता था at that moment भी हो सकता था at that moment ठीक है he was very sad at that moment वो उस समय क्या था बहुत ज्यादा दुखी था I could not think anything मैं कुछ भी नहीं सोच पाया I could not think के आप ऐसे लिख सकते हैं I could not think anything मैं कुछ नहीं सोच पाया कब at that moment उस समय मेरे दिमाग में कोई बात नहीं आई क्या लिखेंगे आफ लॉग at that moment लिखेंगे समझ में आ गया भी at this moment at that moment इस प्रकास से आप उसके बाद देखेगा at midnight देखेगा ये समझने की बात है मैंने आपको समझाया था कि कहा at का प्रियोग किया जाना चीए और कहा इन का प्रियोग किया जाना चीए revision करेंगे आप फटा फट आपको पता है noon से पहले किसका प्रियोग करेंगे आप पे at का प्रियोग करेंगे at noon midnight देखते ही आपके दिमाग में वो सारी चीज़ आ जाने चीए at noon है at night है at night at midnight at midnight midnight at dawn at dawn d a w ठीक है भौर होती है सुबह सुबह का समय होता है उसको at dawn कर यह सारी बातें आपको याद रखनी चीए सिर्फ एक बिंदू से आपको याद आ जाना चीए कौन से से at midnight से ही आपको फटा-फट याद आ जाना चीए at midnight ठीक है at noon at noon they were present there at noon वे वहाँ उपस्ती थे कब दो पहर में at noon ठीक है I take rest I take rest मैं आराम करता हूँ at noon कब? at noon this is not to be done at midnight यह इस आदी रात को करने का समय नहीं है आप लिखेंगे this is not to be done this is not to be done midnight आपको आगे दे दिया तो आप क्या लिखेंगे? midnight से पहले आप लिखेंगे at midnight night दे दिया तो क्या लिखेंगे आप पे? at night लिखेंगे ठीक है? noon दे दिया तो आप क्या लिखेंगे? at noon लिखेंगे ठीक है? उसके बाद देखीगा इसी के साथ मैंने आपको बताया था कि the evening है morning है अगर ऐसा आ जाए तो अगर मानों आप से question आ गया है कि डैस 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 the evening e-v-e-n-i-n-z the evening तब क्या करेंगे? I play cricket इस प्रकास से questions आप से पुछे जाएंगे I play cricket I play cricket in the evening एस इस तती में आप क्या लिखेंगे? in the evening क्या नहीं लिखेंगे? at नहीं लिखेंगे क्या लिखेंगे बीटा? in लिखेंगे समझ में आ रहे हैं चुछे? आगे देखेगा at the end of the class fix point के लिए at the end of the class कद class के अंत में at the end of the class we went there हम वहाँ चली गए ठीक है? at the end of the class at the end of the session at the end of the class के जगे क्या लिख सकते हैं at the end of the session session के अंत में at the end of the program program के अंत में the organizer thanked all organizer ने सब को क्या किया धन्यवाद दिया at दुरगा पुजा अब इस एक point से आपको याद आ जाना चाहिए कि at दिवाली at हौली at दसेरा at दुरगा पुजा ठीक है? at इस प्रकार के एक बिंदू से revision का मतलब ये है कि एक बिंदू से आपको इससे related सारी बातें याद आ जानी जी ठीक है? कि festival से पहले किसका प्रियोग करते हैं? at का प्रियोग करते हैं चाहिए on Monday पूरा sentence नहीं लिखा है क्योंकि आपको पहले से पता है कि दिन और दिनांग से पहले किसका प्रियोग करते हैं? on का प्रियोग करते हैं तो आप on Monday लिख सकते हैं आप जरूरी नहीं कि आपसे Monday ही पुछा जाए क्या किया जाए आपसे? Monday ही पुछा जाए Monday के अलावा कोई भी दिन और दिनांग पुछा जाए तो आप क्या लिख देंगे? on लिख देंगे आपको अपवाद भी याद रखना चीए कब नहीं लिखेंगे? तब मैंने आपको बताया था कि यदि इस से पहले आपको next याद है point next मिल जाए last मिल जाए this मिल जाए that मिल जाए यह मने बताया था कि यह समय सूचक सब दिद्याब को मिलते हैं इनके साथ समय के साथ जिस प्रकासे next Monday next Monday और आप से पुछा कि इससे पहले preposition लगाओ sentence है he will come here next Monday आप से preposition भरवाया था he will come here next Monday तो यहाँ कोई preposition नहीं आना चीए जबकि he will come here Monday next नहीं है और सिर्फ क्या है Monday है तब आप क्या लिखेंगे on Monday ठीक है आपको यह भी पता होना चीए कि Monday तक की बात है तब आप क्या लिखेंगे by Monday लिखेंगे इस एक बिंदू से आपको सारी बिंदू याद आ जाने चीए कि सर ने हमें क्या-क्या पढ़ाया था हमने क्या-क्या पढ़ा था वो इस एक से याद आ जाने चीए on 2nd October गांधी वाज बॉन on 2nd October on 2nd October देखती है आपको याद आना जाने क्या बात याद आने कि याद आने चीए कि दिनांक से पहले डेट से पहले किसका प्रियोग करना है आपको आउन का प्रियोग करना चाहिए, आगे देखेगा, एक-एक बिंदू, जितने भी प्रेपोजिशन्स हैं, शब के, सभी प्रकार के प्रियोग, आज की क्लास में हम आपको करवा देंगे, एक सब्ता में, दो सब्ता में, चार सब्ता में, पांच सब्ता में, दस दिन में, बीस दिन में, एक महिने में, दो महिने में, ऐसा रिलेशन बताने के लिए किसका प्रियोग करते हैं? इन का प्रियोग करते हैं, ठीक है? in a week we will complete this project in a week in 4 hours you have to complete this in 4 hours 4 घंटे में आपको पूरा करना है लेकिन इनके साथ हमने आपको एक difference बताया था याद होगा आप लोगों को कि prepositions में जब आपको पढ़ने है तो वहाँ आपको difference पढ़ना बहुत जरूरी है कौन कौन से prepositions में क्या difference है जब आप दो टोपिक एक तो कौन सा determinants जब आप determinants पढ़ें तब आपको difference करना बहुत जरूरी है आपको पता होना चीए कि little और few में क्या difference है ठीक धंग से पता होना चीए दूसरा जब आप prepositions पढ़ रहे हैं तब आपको difference करना बहुत जरूरी है कि in और within में क्या difference है किसमें बिटा in और within में ठीक है in four hours ये भी ठीक है चार घंटे में in four hours ठीक है ये बात भी सही है और within four hours sentence तो ये भी ठीक है grammatically आप ये लिखेंगे कि within four hours चार घंटे में ठीक है within four hours और ये लिखेंगे in four hours तो sentence तो दोनों आपके क्या है ठीक है लेकिन दोनों का meaning बदल गया है within का मतलब होता है before इसके अंदर अंदर चार घंटे के अंदर अंदर ठीक है और in का मतलब होता है ये at the end of four hours चार घंटे के अंतर तक की बात है ये ठीक है तो ये within और in का फरक होता है देखेगा in four hours ये यादा गया उसके बाद में within a month तो आपको समझ माने चीए कि इस प्रकास से in और within दोनों के प्रियोग होते हैं उसके बाद में by six p.m. यहां हमने लिखा at seven p.m. या at six p.m. एक ही बात ही थी यहां हमने क्या लिखा by seven p.m. by seven p.m. का मलोता है छे बजे तक कब तक भई? छे बजे तक ठीक है not after that उसके बाद नहीं छे बजे तक का मामला है not after that उसके बाद नहीं यह मतलब होता है किसका by six p.m. जिस प्रकास से टीचर बच्चों को कहता है you had to complete your homework by Monday कब तक कर लेना है आपको अपना homework पुरा कर लेना है कब तक Monday तक कर लेना है not after that उसके बाद नहीं समझे में आ गया है by का मतलब यह होता है you must deposit your fee by Sunday by Saturday by Monday जो भी आप कहना चाहें तब तक तो by का मतलब यह होता है you must get back by six o'clock आपको छे बजे तक वापस आ जाना है तो by कार्ट कैसे है समझ में आगे आप लोग आगे देखेगा उसके बाद next by tomorrow evening by tomorrow इसको क्या बलते है tomorrow evening कल साम तक return my books by tomorrow evening कल साम तक मेरी किताबें लोटा देना कब तक by by का प्रियोग इस प्रकास से आपको समय बताता है उसके बाद देखेगा since morning कब से सुभह से since और four का प्रियोग since और four का प्रियोग भी आपको ठीक धंक से समझना चीए आगे कुछ examples हम इसके और लेंगे जो इन दोनों के अंतर को बताएंगे आपको since fix point के लिए होता है tense वगरा में आपने खुब पड़ा है morning का मतलब यह हो गया evening के लिए भी किसका प्रियोग करेंगे since का प्रियोग करेंगे morning के लिए भी since का प्रियोग करेंगे from 8pm to 11pm beginning point के लिए जब कोई काम आप सुरू कर रहे हैं तो उसका जो starting point होता है उस starting point के लिए किसका प्रियोग करते हैं from का परियोग करते हैं from 8pm to और from के बाद क्या आता है to आता है कोई भी चीज जहां से शुरू करते हैं उसके लिए from जहां पहुंचना होता है उसके लिए किस का परियोग to का परियोग जिस प्रकास से this bus goes from जैपूर टू आगरा यह कहां से कहां जाती है भी जैपूर से आगरा जाती है तो क्या लेकिंगे अपन फ्रॉम जैपूर टू आगरा ठीक है उसके बाद देखीगा फ्रॉम मंडे टू संडे शौमार से लेके संडे तक फ्रॉम दिस टु देट इस से लेके वहां तक अब से लेके तब तक ठीक है उसके बाद में देखेगा अब इस एक बिंदू से आपको समझ जाना चाहिए कि जो इस प्रकास से कोई चीज किसी वस्तू के उपर होती है और इसमें सरफेस तच होता है तो किसका प्रियोग करते हैं? ओन का प्रियोग करते हैं बस इतना ही आपको देखना है उसके बाद आपको इसके सभी एकजमपल्स याद आजाने चाहिए कैसे? ऑन दे नेल कोई चीज खूटी पे टंगी हुई है किस पे टंगी हुई भी? खूटी पे तब भी आप क्या कहेंगे? ओन लिखेंगे पिक्चर्स किस पे लटकी हुई है? दिवार पे तो आप क्या लिखेंगे? ओन दे वाल तो क्या लिखेंगे आप पे? ओन दे वाल लिखेंगे ठीक है? जहां कहीं भी इस प्रकार का रिलेशन बनता है आप इस एक बिंदू से समझ जाएंगे कि जब दो चीज पहली चीज दूसरी के ऊपर होती है उनमें इस सर्फेस टच होता है तब किसका प्रियोग करेंगे? ओन का प्रियोग करेंगे मै बुक्स आर लाइंग उन दे टेबल मेरी बुक्स कहां पढ़ी है? टेबल पे पढ़ी है इस प्रकास से हम घास में नहीं इन दे ग्रास नहीं लिखेंगे कि वो घास में बैठेंगे उसके बाद देखेगा क्या लिखेंगे? इन दे बेड बेड की स्थि में लाइं इन दे बेड लाइं लेटा हुआ है किसमें बेड में लेटा हुआ है तम क्या लिखेंगे आप लोग इन दे बेड लाइं इन दे बेड बेड सिटिंग उन दे बेड क्या लिखेंगे बीटा? बेड सिटिंग उन दे बेड धान देजिएगा लाइं इन दे बेड लेटा हुआ है सो रहा है, ऐसी स्तती में क्या लिखेंगे, in लिखेंगे, और बैठा है, sitting on the bed, इस प्रकास से लिखेंगे, in or on the chair, दोनों सही है, on the chair, ठीक है, जब chair के पास arms नहीं है, यानि हथे वाली chair नहीं है, ऐसी स्तती में आप on the chair कहेंगे, तब भी कोई दिकत नहीं है, और arm chair जो होती है, कौन सी chair बेटा, arm chair की जब अपन बात करते हैं, ऐसी स्तती में किसका प्रियो करेंगे, in the chair का प्रियो करेंगे, किसका, in the chair, उसके बाद देखेगा, behind the curtains, behind the curtains, कोई चीज़ जब किसी चीज़ी के पीछे होती है, at the back of, इसका आर्थ होता है, at the back of, b-a-c-k, at the back of, ठीक है behind the curtain, she is hiding behind the curtain, where पर्दे के पीछे छुपी उये, he is standing behind me, वो मेरे पीछे खड़ा है, line में कोई आदमी आपके पीछे खड़ा है, आप क्या कहेंगे, behind me, क्या कहेंगे मिटा, behind me, behind the curtains, पर्दे के पीछे, मेरे पीछे, She is standing behind me मेरे पीछे There is a blackboard behind me मेरे पीछे मैं याँ खड़ा हूँ मेरे पीछे एक blackboard है तब क्या कहेंगे Behind me कहेंगे आगे देखेगा Below the surface हर एक वो sentence हर एक वो example हमने लेने की कोशिस की है जो विवीन प्रकार के exams में पूछे वे हैं या पूछे जा सकते हैं Below the surface किसके नीचे उस surface से नीचे जब दो चीज होती है और उनमें कोई चीज किसी दूसरी के चीजी होता है Lower than this इस प्रकार का comparison होता है Lower than this ऐसी स्तती में किसका प्रयोग करते हैं Below का प्रयोग करते हैं ठीक है बिटा इसका प्रयोग जिस प्रकार से कोई भी नदी बह रही है Danger Mark से नीचे D-A-N-Z-E-R Danger Mark से नीचे खत्रे के निसान से नीचे Danger Mark से नीचे तो अपन कहेंगे The river is flowing Below the danger mark क्या कहेंगे Below the danger mark ठीक है जिस प्रकार से यह देखेगा यहां आपकी plane है और यह आपके clouds है बादलों से नीचे क्या कहेंगे बादलों से नीचे तो था plane is flying Below the clouds किसके नीचे इन बादलों से जब इस प्रकार का comparison होता है तभी below का प्रयोग किया जाता है ठीक है इस प्रकार से There is cut mark Below the neck Left eye Right eye बादलों आपके यह आँख है और यहां यह दी कोई cut mark है तो जब इन दोनों के आप comparison बताएंगे तब आप क्या कहेंगे Below the right eye ठीक है इस प्रकार से आप इसको प्रयोग करते हैं किसका प्रयोग Below का प्रयोग करते हैं Below the surface लिखावा देखेगा इस एक बिंदू से यह जो भी बच्चा इसकी PDF चाहेगा वो PDF जो मैंने आपको उपर WhatsApp नमबर बताए हैं आप उस नमबर पे मैसेज करेंगे तो इसकी PDF भी मैं आपको भेज़ दूँगा ताकि एक्जाम से पहले आप फटा-फट इनको रिवाइज कर लीजिएगा Below the surface ठीक है यह Below the surface होता है यानि Below का प्रयोग होता है Below का प्रयोग होता है ठीक है यह Above का क्या होता है Opposite होता है उसके बाद देखेगा Beside the wall इस एक वर्ड से आपको याद आ जाना चाहिए कि Beside का मतलब होता है के पास में Beside का मतलब होता है Near N-E-A-R Near Beside का मतलब होता है By the side of क्या होता है By the side of किसी चीज़ के नज़दीक He was standing beside the wall वो दिवार के पास खड़ा था ठीक है यह दिवार के पीछे खड़ा था तब क्या लिकिंगे He was standing behind the wall यदी वो दिवार के उपर बैठा है तो He is sitting on the wall ठीक है इस प्रकास से आप relation समझते हुए preposition को तियार करेंगे Beside Beside का मतलब होता है पास में She is sitting beside her parents She is sitting beside her parents She is sitting beside her parents Beside her parents क्या मतलो हो जाएगा इसका कहां बेठी है वो अपने parents के पास Beside Beside का मलोता है By the side of नजदी किसी चीज़ के भी उसके बाद देखेगा Under the table Table की नीचे जब कोई चीज vertically किसी चीज़ की नीचे होती है तब उसके लिए अपन क्या करते है Under the table कहते है पर ठीक है Under the table कई बार इसका प्रियोग कब होता है जब surface touch होते है तब भी किसका प्रियोग करते है Under का प्रियोग करते है जिस प्रिकास से Under the pillow ठीक है Under the tree Under the tree अब इस एक फ्रेज से कौँची से Under the tree से आपको Under का प्रियोग समझ आ जाना चीए कि vertically कोई चीज़ किसी की नीचे होती है तब हम किसका प्रियोग करते है Under का भी करते है touch है तो भी Under का करते है और नहीं है तब भी किसका करते है अंडर का प्रियोग करते हैं, ठीक है, they was sitting under the tree, they paid के नीचे, there was a cat under the table, a cat ठीक इसके नीचे, table के नीचे, और देखेगा, across the field, field के, इस पार से उस पार, across जब preposition यूज किया जाता है, तो उसका मतलब होता है, from this side to that side, इस side से लेके, इस side तक, इसको पार करते वे, तब वो क्या लिखते हैं, across the field, he ran, वहे दोडा, he ran across the table, sorry, across the field, यहां से उसने शुरू किया, और यहां तक वो आ गया, इसका प्रियोग किसका होता है, across का प्रियोग होता है, ठीक है, एक नदी है ये, इस नदी के इस सीरे से आपने तैरना शुरू किया, और इस सीरे तब आप आप आगए, तो आप क्या लिखेंगे, across the river, sea swamp, उसने तैरा, sea swamp, across the river, क्या भीटा, sea swamp, across the river, समझ में आगया भी, across का मतलब यह होता है, उसके बाद देखेगा, between Mumbai and Agra, दो के 20 के लिए किसका प्रियोग करते हैं, between का प्रियोग करते हैं, और between के बाद किसका प्रियोग किया जाता है, and का प्रियोग किया जाता है, कोई भी, दो के लिए अगर आपको समंध बता रहे हैं, तो आपको किसका प्रियोग करना है, between का प्रियोग करना है distribute these pans between rames and puja between rames and puja कौन कौन rames और puja के बीच में दो का प्रियोग करते हैं between this and that ठीक है लेकिन between का प्रियोग दो से ज़्यादा के लिए भी किया जाता है जब mutual relationship सी बताया जाता है mutual कमला इस प्रकास से कैसे वो भी कर रहे हैं आप भी कर रहे हैं कैसे there is a great cooperation between these five families cooperation है एक दूसरे के पास क्या है सयोग करते हैं ठीक है तो उनके बीच में अच्छा cooperation है cooperation का मतलब आप सब जानते हैं सयोग होता है इसमें कोई चीज बठती नहीं है ये mutual relationship है आप उनका सयोग कर रहे हैं वो आपका सयोग कर रहे हैं ये पांच families हैं पांचों के बीच में cooperation है तब आप क्या कहेंगे भी आप between कहेंगे किस के लिए भी पांच के लिए भी ये बात मैंने आप लोगों को जब between और आमंग पढ़ाया था तब बहुत अच्छे से समझा दिया था ठीक है there is an understanding एक समझ है between these five brothers इन पांचों भाईयों के बीच में एक अच्छी समझ है ठीक है समझ में आ रहा ना चीजे तो कोई agreement करते हैं पन किन के बीच में बहुत सारे लोगों के बीच में जब agreement होता है तब किसका प्रियोग होता है between का प्रियोग होता है alliance होता है कोई कोई गठवंदन होता है इन लोगों के बीच में तब उसके लिए भी दो पांच के लिए भी किसका प्रियोग करते हैं between का प्रियोग करते हैं ये between पढ़ाते समय आपको बहुत अच्छे से क्लियर मनेक करवाय था उसके बाद देखेगा अबोव देखेगा अबोव देहील्स यह हमने थोड़ी देर पहले बताया था कि यह किस से उपर पहाडियों से उपर देप्ले इस फ्लाइग अब अबोव देहिल्स अब ओ विलो का क्या होता है यह अपॉज और below ठीक है हमने आपको बताया था कि इस आँख के नीचे तब आपने क्या लिखा था below the right eyes अब आप लिखेंगे above मनों आँख के ऊपर है तो क्या कहेंगे above the right there is a cut mark एक चोट का निसान है कहां above my right eye मेरी right eye के ऊपर हमने आपको समझाय था कि नदी खत्रे के निसान से नीचे बह रही है तब आप क्या लिखेंगे below the danger mark below the danger mark जब नदी खत्रे के निसान से ऊपर बह रही है तब आप क्या लिखेंगे above the danger mark above the danger mark तो ये किसका प्रियोग होता है आपका above और below का वैसे उपर जो कोई चीज होती है और touch नहीं करती है उस sense में above और over दोनों का प्रियोग किया जा सकता है जब हम over और above का प्रियोग पढ़ रहे थे तब भी हमने इसको detail से समझा था अब इसका revision कर रहे हैं कि जब कोई चीज उपर होती है touch नहीं होती है ऐसी स्थि में above और over दोनों का प्रियोग किया जा सकता है लेकिन जब इस प्रकार से comparison हो आँख के उपर आँख के नीचे पहाड़ी से उपर पहाड़ी से नीचे ऐसी स्थि में above और below का प्रियोग किया जाता है अगे देखेगा over the fireplace ठीक है फायर प्लेस से उपर जब कोई touch ठीक है उपर कोई विस्तूक टच नहीं होती है ठीक है over our head हमारे सिर के उपर over ठीक है ऐसी स्थि में हम किसका प्रियोग करते हैं over का प्रियोग करते हैं जिस प्रकार से ये आपकी नदी है इस नदी के उपर ये आपका bridge है तो आप क्या कहेंगे there is a bridge over the river किसके उपर नदी के उपर आप क्या लिखेंगे over लिखेंगे the beautiful stars are shining over us हमारे उपर किसका प्रियोग करेंगे over का प्रियोग करेंगे है उसके बाद देखेगा along the border इस प्रकार से यहां कोई चीज ये आपका border है और इस border के साथ इस प्रकार से कोच चीज है तब आप किसका प्रियोग करेंगे आप along का प्रियोग करेंगे और लिखेंगे along the border border के सहारे सहारे ठीक है along the road ये आपकी road है इसके सारे They are walking along the road वे road के यहां सहरे There are trees There are many trees There is a row of trees पेडों की पंगती है Along the road किसके सहरे? इस road के सहरे ठीक है? Along the bank of the river नदी के किनारे के सहरे सहरे Along the sea shore देखेगा इने में से कोई question आप से पूछ लेंगे Along the sea shore किसके शमुद्र के किनारे के यहां पास पास यहां तो यह आपका along का प्रियोग था Among the buses जाडियों के बीच में ज्यादा जाडिया हैं इसलिए किसके Among the buses यानि दो से ज्यादा के लिए किसका Among का प्रियोग करते हैं Towards the site of accident की तरफ Towards का मलब क्या होता है की तरफ या आपको direction बदाता है की तरफ Towards me He was coming towards me He is coming towards me He is coming He is coming towards me He is coming towards me वो मेरी तरफ आ रहा है ठीक है He is coming towards me चलो भी आगे देखते हैं Jumped into the wheel जब आपको motion या moment बताना होता है तब आप इसका प्रियोग करते हैं Into का प्रियोग करते हैं इसका प्रियोग करते हैं Into का देखें बाहर से कोई के अंदर ठीक है He jumped into the wheel क्या लेकिंग आप भी jumped into the wheel ठीक है Translate these sentences into English एक situation से दूसरी situation एक position से दूसरी position में Translate these words into English इन sentences को इन words को किस में translate कर दो English में translate कर दो This trans into कोई चीज किसी दूसरी चीज़ में बदल जाती है उस इस्तती में पर पन क्या लेकते हैं Trans into Water turns into वैपर पानी किस में बदल जाता है भाप में बदल जाता है Water turns into ice Ice में बदल जाता है इसको into कहते हैं ठीक है Fertile land जो है वो बंजर भूमी में बदल जाती है तो क्या कहेंगा आप में Into barren land पहले कैसी थी Fertile थी अब कैसी हो गई Baron हो गई बंजर हो गई Into लिखेंगे आप क्या लिखेंगे Into लिखेंगे ठीक है तो ये सब चीजें आपको यहां सिर्फ एक देखना है ये Jump into the will बस इतने में आपको याद आ जाना चीए कि Into का प्रयोग कहां कहां किया जाता है कभी नहीं भूलोगे फिर Set for Mumbai Set of ओफ होना चीद है साथ भी Set of for Mumbai रवाना होना किसी के लिए ठीक है कहां के लिए आप रवाना हो रहे हैं उसके लिए आपको 4 का प्रयोग करते हैं Set of for Mumbai Live for L-E-A-V-E Live for ये भी किसके लिए होता है जहां कहीं के लिए हम रवाना होते हैं ठीक है He left for the USA क्या लिकिंगा प्लॉग He Left for the USA He left for the USA USA से पहले आर्टिकल देखा प्रयोग किया जाता है ये second form है ये लिट for Live के साथ आप कहएगा 4 आएगा ठीक है रवाना होने के अर्थ में Against the wall Against का प्रयोग देखीगा जब किसी चीज़ का सपोर्ट लेके कोई चीज़ रहती है जिस प्रकास से The ladder is against the wall They put the ladder उन्होंने क्या रखी एक CD रख दी Put the ladder L-A-Double-D-E-R They put the ladder Against the wall Against the wall ये आपकी दिवार है और यहां से सटा के उन्होंने क्या खड़ी कर दी CD खड़ी कर दी इस इस्तती में आप किसका प्रयोग करेंगे Against का प्रयोग करेंगे ठीक है उसके बाद देखेगा कोई आदमी किसी का सहरा लेके है बैठा है तो Against the chair Against the wall वहां भी किसका प्रयोग करते हैं Against का प्रयोग करते है किसी के खिलाफ आपको कुछ कहना है तब भी किसका प्रयोग करते हैं Against का प्रयोग करते है Four का opposite होता है किसका opposite होता है Four का जिस प्रकासे, what for, what for A, B, C, D, किसी के लिए भी, what against, what against, what for के बाद किसका प्रियों करते हैं, what against का प्रियों करते हैं, ठीक है, यह दो चीजे थी, जो आपको समझनी थी, उसके बाद देखीगा, what against हो गया, fail of the cycle, जब कोई चीज, किसी चीज से separate होके अलग हो जाती है, तब आप किसका प्रियों करते हैं, off का प्रियों करते हैं, जिस प्रकास से, उस cycle से गिर गया, तो आप क्या लिखेंगे, he fail of the cycle, क्या लिखेंगे, he fail of the cycle, लिखेंगे, cycle से गिर जाना, he fail of the cycle, सीडी से गर गया कोई आदमी का लिकिया आप लोग फिंव फिल अफ दे लेडर खेलों सीडी से गर घार ठिसका प्रयोगक करें। ऑ्फ का प्रयोग्त करें। ठीक है, कोई चीज, जिब्रका से, यह table हाप की, इस table से, कोई चोक, ठीक है, या फिर क्या है, ball है, यह बोल है, यहाँ से फिसलती, फिसलती भी नीच आगी, तो क्या लिखेंगे, the ball rolled off, क्या लिखेंगे, the ball rolled off, लिखेंगे से, ठीक है, बस वगे राज से आप उतर रहे हैं, तो वहाँ भी किसका प्रियूग करेंगे? आफ का प्रियूग करेंगे. अगे देखेगा. About to go. बस ये काम होने ही वाला है. I am about to go. मैं जाने ही वाला हूं. I am about to go. I am about to go. मैं जाने ही वाला हूं. He is about to come. वो आने ही वाला है. About to. ठीक है? About. वोनला काम बस होने ही वाला है. उसके लिए about कप्रियूग करते हैं. About कप्रियूग एक और करते हैं. के बारे में? ठीक है? He told us about his personal life. He told us about his personal life. उसने हमें अपनी personal life के बारे में बताया. About his personal life. ठीक है? उसके बाँ नगीगा. ran after the robust after का प्रियोग देखीगा एक आप सब जानते हैं after का बना बाद में होता है after 9 o'clock nobody is allowed to enter the campus after 9 o'clock 9 बजे के बाद किसी की entry allowed नहीं है nobody is allowed to enter the campus after 9 o'clock ठीक है किसके बाद भी 9 बजे के बाद after this इसके बाद after that उसके बाद लेकिन एक after का प्रियोग और होता है किसी चीज के पीछे दोड़ने के अर्थ में किसका प्रियोग करते हैं after का जिस प्रकास से the police ran after the robust इस प्रकास से हो सकता है the police police नहीं कहेंगे भी कोई बिसको the police ran after the robust after the robust r-o-b-e-r-s the police ran after the robust तो क्या लिकिन आप इस में after का प्रियोग करेंगे समझ में आ रही है चीजें चलो आगे बढ़ते हैं the cat the boys are running after the girls the boys are running after the girls या फिल they are running after money किसके पीछे भाग रहे हैं they are running after money r-u-n-n-i-n-g they are running after money आप बहुत सारे लोगों को देखते होंगे पैसे के पीछे दोड़ते रहते हैं तो ऐसी सती में जब आपको अंग्रेजी में कहना होगा तब क्या कहेंगे this my uncle is running after money don't have time for family, relations इन चीजों के लिए इसके पास time नहीं है किसका प्रियोग करेंगे after का प्रियोग करेंगे देखेगा acting against my order ये मेरे आदिस के खिलाफ है तो acting against he is acting against my order तो ये है तो आप समझी जाएंगे कोई दिकत नहीं है don't do anything against this आपको इसके खिलाफ कुछ करने की आवशकता नहीं है along the sea sore पढ़ा था हमने थोड़ी दिर पहले ऐसी स्थती में कोई चीज किसी चीज के इस प्रिकास से साथ होती है तो किसका प्रियोग करते हैं along का प्रियोग करते हैं along the sea sore आगे देखेगा at the top of the class at का प्रियोग करेंगे class के top पे at the bottom at the bottom bottom के लिए भी किसका प्रियोग नीचे नीचे है तब दिक इसका प्रियोग at का प्रियोग उपर उपर है तब दिक इसके लिए at का प्रियोग ठीक है, at the end of something, at the end of the line, इस लाइन के अंत में, at the end of the session, इस session के अंत में, at the end of the class, इस class के अंत में, तो किसका प्रियोग करते हैं, at का प्रियोग किया जाता है, उसके बाद देखेगा, This is beyond my understanding मेरी समझ से बाहर की बात है This is beyond Beyond का मनल होता है के पार ठीक है This is beyond my understanding ये मेरी understanding के बाहर की बात है Beyond my approach ये मेरी पहुँच से बाहर है This is beyond my approach ये मेरी एप्रोच से बाहर की बात है ठीक है हमने एक सेंटेस लिखा था शिट बाई के पास बाई का परियों क्या है या के पास उसके बाद आप बाई और जानते ही है बाई हिम, बाई हर ठीक है इट इस नाइन ओकलॉक बाई माई वोच क्या लिखेंगे, according to my watch ये निखेंगे कि 9 बजे हैं मेरी घड़ी में ऐसा नहीं लिखेंगे in my watch कोई नहीं लिखेगा ऐसा क्या लिखेंगे it is 9 o'clock it is 9 o'clock by my watch मेरी घड़ी में ठीक है किसी आदमी को उसके अपीरिंस से नहीं पहचाना टेक है, don't judge anybody by his cloth उसके कपड़ों से किसी आदमी को judge मत करो किसी आदमी को क्या नहीं करना किसी आदमी के कपड़ों से उसको judge नहीं करना उसके appearance से judge नहीं करना कोई आदमी कैसा दिख रहा है इस बात से बिलकुल judge नहीं करना तेनि according to के अर्थ में किसके अर्थ में विटा according to के अर्थ में भी by का प्रियोग किया जाता है आगे देखेगा from my cousin source के लिए कौन सी चीज आप कहां से प्राप्त करते हो कोई चीज आपको कहां से मिली है इस अर्थ में आप किसका प्रियोग करते हैं from का प्रियोग करते है I got it I got it from my parents from my parents ये मुझे कहां से मिली अपने parents से मिली I got it from my parents ठीक है I got it from from का प्रियोग और भी हमने आपको पढ़ाया था याद है from और of का difference कोई चीज किसी चीज से बनती है यदि उसके ingredients चेंज हो जाते है जैसे wine is wine is made from grapes made from grapes सराप किस से बनती है grapes से तो grapes बिलकुल चेंज हो गए ये ingredients है ये बिलकुल चेंज हो गए of का प्रियोग भी होता है जिस प्रिकास से table is made of wood table is made of wood ये भी table बनी हुए किसकी लकडी की लकडी लकडी है इसलिए off आएगा ठीक है ये हमने डिटेल से आपको करवा दिया था ये revision अभी चल रहा है उसके बाद देखेगा from my cousin died of the heart attack rogue के लिए off का प्रियोग करते हैं बताया था आपको off का प्रियोग के die के साथ in accident में कोई आदमी मर गया died in accident पढ़ा था आप लोगोंने भी ठीक है उसके बाद में देश के लिए कोई आदमी सहीद होगा died for he died for his country अपने देश के लिए मर गया अपने देश के लिए सहीद हो गया अपने देश के लिए बलिदान्त कर दिया किसका प्रियोग करेंगे four का प्रियोग करेंगे धान रखना है इस बात को suffer from कोई आदमी किसी चीज़ से suffer कर रहा है he is suffering from fever किस से बेटा he is suffering from fever तो हम किसका प्रियोग करेंगे from का प्रियोग करेंगे अब देखो ये बिंदू देखते ही आपको याद आ जाना चाहिए कि सर ने हमें died के साथ कौन-कौन से बताये थे a man of इसको off नहीं a man of noble character off का बताया था हमने ये किस प्रकार के खांदाउन से आता है इसके लिए आप किसका प्रियोग करेंगे off a man of humble origin बिल्कुल सिधे से प्रियोगार से आता है a man of humble origin a man of noble character a man of word man of word का मलो होता है वादे का पक्का तब आप किसका प्रियोग करते हैं आफ का प्रियोग करते हैं, और बोलेंगे इसको man of noble character, अच्छे character का आदमी है, अच्छी आदतों का आदमी है, अच्छे खांदान का आदमी है, ऐसी स्थती में आप क्या कहेंगे, आफ का प्रियोग करेंगे, इसके बाद देखेंगे, इसके बाद देखेगा, हम प्रेपोजिशन पर बात कर रहे हैं, और यानि about के बारे में, किस पर बात कर रहे हैं, तो हम यहाँ भी किसका प्रियोग करते हैं, उसके बाद देखेगा, थ्रू दविंडो, खिडकी से होकर, इस प्रकास से कोई चीज आपके है, यहाँ से आपने देखा, खिडकी से होके, आपने यहाँ से फैंकी कोई चीज, किस से, थ्रू दविंडो, एक चोर है, वो इससे गुज गया, दथी, ठीक है, came through the window किदर से आया भी वो came through the window आपने window से बहार उसको देखा he saw me through the window आपने मुझे क्या लिकिंगा through लिखेंगे ठीक, यहाँ glass होता यह देखेंगे सी सा है सी से क्या आरपार आपने देखा तब भी क्या लिकिंगे through the glass समया रहे है यह through होता है उसके बाद देखेंगा with his all family साथ के अर्थ में कोई आदमी किसी के साथ है तो उसके लिए भी किसका प्रयोग करते हैं with का प्रयोग करते हैं ठीक है? with his family ठीक है? एक knife के लिए भी मैं एकसर कहता था पहले कि with wife with और एक with knife ऐसे भी आप याद कर सकते हैं with knife knife है नहीं कोई चीज़ आप चाकू हाथ में लेके पकड़ रहे हैं ठीक है? इंस्टूमेंट के रूप में जिस प्रकास से किसे ने आम काटा सबजी काटी किसे चाकू से तो आप क्या लिखेंगे with knife he sliced a mango with wife और with knife ये with के दो यूज़ आप याद कर सकते हैं उसके बाद देखेगा with enthusiasm पूरी जोस के साथ I did it with enthusiasm मैंने पूरी जोस के साथ ये काट किया क्या लेकिंग आप पे with joy खुशी के साथ किसके साथ बही? with joy a girl with blue eyes एक लड़की किसके साथ? blue eyes वाली लड़की नीली आँखों वाली लड़की के लिए आप क्या कहेंगे? ठीक है? जिस प्रकास से कहें कि मैंने एक लड़की देखी कर जिसकी आँखे नीली थी तो आप क्या कहेंगे? I saw a girl with blue eyes मैंने एक लंबे बालो वाल लड़का देखा तो with a boy with long hair a boy with long hair आप ऐसे कहेंगे girl with blue eyes कहेंगे write in pencil ठीक है? with pen with देखेगा with pen pen के लिए क्या लिखेंगे? with लिखेंगे with pen in ink इंक के लिए क्या लिखेंगे? in ink in pencil p-a-n-c-i-l in pencil छोटी छोटी बातें हैं आपको ध्यान रखनी है ये सारी चीज़ें आपको एक ही क्लास में बताने का मकसद ये है कि आप पे अपने ही इसाब से इन चीज़ों को पढ़ चुके हैं अच्छे से पढ़ चुके हैं डिटेल में अब आपको सिर्फ रिवीजिन चीए जो कि एक क्लास में बहुत अच्छे डंग से हो सकता है उसके बाद देखेगा डे आफ्टर डे दिन पर दिन ठीक है उसी सथी में ये भी सिंगलर होगा ये भी सिंगलर होगा और कुएस्टिन खिक है किसका प्रियुक करेंगे आफ्टर का प्रियुक करेंगे एक आफ्टर का और बहुत अच्छा प्रियुक देखीगा name of the school after my grandfather's name किसी school का नाम है किसके नाम पे किसी सहीद के नाम पे मानो इस school का नाम मानो मेरे डादा जी के नाम पे है तो आप क्या लिखेंगे after my grand parents ठीक है after my grandfather's name समझे रहे हैं ना कि ये school का नाम इस building का नाम इस रस्ते का नाम उस प्रधानमंत्री के नाम पे है तो after that प्राइम निस्टर लिखेंगे ठीक है समझनारी बात ये after इस प्रकास से ये भी after का बहुत स्चांदार यूज है The name of this school is after my grandfather's name समझनारी बात accused appeared before the magistrate किसी चीज को सामनी के अर्थ में before का प्रियूग किया जाता है एक before का प्रियूग पहले होता है आप सब जानते हैं before after का opposite होता है before nine o'clock after nine o'clock और एक होता है before के सामने he was presented before the police उसको police के सामने प्रस्तुत किया गया before the police किसके सामने भी police के सामने before the magistrate मजिस्टेट के सामने एक जंपल देखे क्या लिखा हमने accused आरोपित को जो आरोपित था appeared वो परकट हुआ before the magistrate किसके सामने magistrate के सामने don't talk like this before me मेरे सामने इस प्रकार की बातें नहीं करेंगे along with her husband अपने husband के साथ with और along with दोनों एक तरिके से यूज होते हैं कोई दिकती about to begin काम शुरू होने वाला है यह हमने पहले भी किया है आज की क्लास में this is about to begin यह शुरू होने वाला है card is made from milk देखो हमने आपको बताया था कि from का एक अर्थ होता है जहां कोई चीज किसी से बनती है लेकिन उसके ingredients जिस सामान से मिलके वो बनती है वो change हो जाते हैं ऐसे स्तती में क्या करते हैं from का प्रियोग करते है card is made from milk ठीक है card किस से बनता है milk से बनता है एक sentence मैंने आपको और बताया था wine is made from grapes bread is made from wheat क्या sentence है b-r-e-a-d bread is made from wheat ऐसे भी लिख सकते हैं आप bread is made from wheat तो किस का प्रियोग किया हमने from का प्रियोग किया इसके opposite किस का प्रियोग करते हैं वो मने आपको बता दिया था this is this building is made of ये building किस की बनी हुई है किस की बनी हुई है brick इटो की बनी हुई है उसके बाद में देखेगा a ladder against the wall ये भी हमने कर लिया था क्या है ये ladder एक फीडी लगाई किस के खिलाफ दिवार के सटा के तो हमने पढ़ा था था थोड़ दिर पहले भी है against see through the class नहीं glass अभी है glass लिखना चाहिए था क्या लिखा गया class लिखा गया see through the glass अभी हमने देखा था window के through ठीक है ये window के through और वो ही है see वहां भी मने आपको example बताया था about लगभग के अर्थ में about और around दोनों होते हैं इसमें about या नहीं के लगभग about 50 students in the class class में कितने बच्चे लगभग 50 बच्चे around 50 students वो ही बात है around का मतलब भी होता है about लगभग around 50 students in the class देखेगा around और एक वर्ड होता है round round यहनी किसी चीज़ के चारों तरब moves around the sun यह sentence तो आपने बहुत बार सुना होगा कि the earth moves the earth e-a-r-t-s the earth moves क्या लेकिए around या round round ठीक है तो यह हो गया आपका round a tree before my house सामने के अर्थ में थोड़े देर पहले हमने लिखा था कि the accused was accused appeared before the magistrate same वो ही sentence है a tree before my house there is a banyan tree before my house मेरे घर के सामने एक बर्गत का पेड है house made of bricks ठीक है यह घर किसका बना हुआ है bricks में brick होना चीए था uncountable noun होता है house made of brick यह वो ही है जो आपने बताया था कि of और from off और from के difference वाली चीज़ें ही यह है same उसके बाद देखेगा apples are sold by the kilo किस हिसाब से कोई चीज बेची जाती है इसके लिए भी by का प्रियूग करते है apples किस हिसाब से kilo के हिसाब से ठीक है these pens are sold by the dungeon दरजन के हिसाब से बेती जा रहे है by the dungeon ठीक है milk is sold by the litter milk को किस से litter के हिसाब से cloth is sold by the meter कपड़े को meter के हिसाब से ओगे देखेगा besides her parents ये भी हम देख चुके थे besides her parents ठीक है k side में under the tree इसको भी देख चुके थे पेड के नीचे under the tree उसके बाद देखेगा a bridge over the river नदी के ऊपर ठीक है touch नहीं है उसके sense में हमने आपको बताया था किसका प्रियूग करते हैं over का प्रियूग करते हैं किसका बिटा over का प्रियूग करते हैं ये भी हो गया उसके बाद देखेगा all the country all over the country था ही all कोई समझा रहे थे all over the country ये लिखावा इसमे c-o-u-n-t-r-y all over the country पूरे every part of the country कोई चीज किसी चीज के ऊपर बिचा दी जाती है इसको spread कर दिया जाता है तब भी किसका प्रियोग होता है ओवर का प्रियोग होता है रेंक वगरा में भी जिस प्रकात से principles टीचर से ऊपर होते हैं तो आप अब लिखो तो भी ठीक है और ओवर लिखोगे तब भी क्या है ठीक है इसके बाद देखेगा next alliance between six countries मैं आपको बताया था कि between का प्रियोग दो से ज़़्यादा के अर्थ में किया जा सकता है किसका प्रियोग बिट्विन का प्रियोग जो है वो दो से ज़्यादा के sense में भी किया जा सकता है कब जब mutual cooperation होता है यानि alliance है गड़मंदन है, समंध है, किनकी बीच में 6 देशों के बीच में तब हमने 6 के लिए भी किसका प्रियूग कर दिया है between का प्रियूग कर दिया है आगे देखेगा cooperation between these 3 families देखो between के लिए हमने किसका प्रियूग कर दिया 3 के लिए भी किसका प्रियूग कर दिया है between के लिए, समझा चुका हूँ मैं क्यों करना चीए ऐसा on tv on phone he is talking on phone ठीक है, ये चीज हमने tv पर देखी, तो क्या लिखेंग आप पे on tv लिखेंगे in tv नहीं लिखेंगे क्या नहीं लिखेंगे in tv नहीं लिखेंगे क्या लिखेंगे, on tv लिखेंगे क्या लिखेंगे, on phone लिखेंगे, translate into English, हमने आपको बताया था कोई चीज, जब एक स्तती से दूसरी स्तती में जाती है, तब किसका प्रियोग करते हैं, into का प्रियोग करते हैं किसका प्रियोग करते हैं मिठा इंट्यू का बता दिया था में आपको उसके बाद देखे गाँ बाई बस लेकिन अप्वाद जहन दीजीगा यदि इन से पहले बस वगरा से पहले कोई article आजए, तब in का प्रियोग करेंगे, जैसे in a car in a car, आप यादी ऐसे करो इसको, कैसे by bus not in a car by bus not in a car तो देखेगा, by bus हो गया, और car से पहले in का प्रियोग किया गया, क्योंकि car से पहले क्या है a का प्रियोग आया हुआ, देखेगा ठीक है, धान दीजिएगा अच्छे से यह जब हमने आपको topic करवाया था तो बहुत detail में इसको समझा दिया था आपको line में बैठा है कोई आदमी, तो क्या लिकिंगे in a queue, line में in the evening बताया था आपको, कि night, तो क्या लिकिंगे at night noon at noon लेकिन, in the evening may, sales, at 50 rupees परियोपेजन, बीस रूपे की यह गलकिन यह दी आपको दर्जन की साफ से नहीं बताना और सिधा कोई समान आपने लिया है तब किसका परियोख करेंगे 450 रुपीज थोड़ा दुबारा समझे लो I bought these mangos I bought these mangos 450 रुपीज क्या लिकेंगे भी 450 रुपीज कितने रुपए में 4 ये कोई दर्जन नहीं बता रहा है 50 रुपए के आपने लिए तो 450 रुपीज लिख दिया हमने कोई समस्या नहीं है लेकिन ये आपने 50 रुपए दर्जन लिए तब आप क्या लिखेंगे at 50 रुपीज एडजन अंतर समझ गए समझे की नहीं समझे at 50 रुपीज एडजन तब आप अप अइट लिखेंगे 1 दर्जन के इसाब से 1 किलो के इसाब से ठीक है तब हैट लिखेंगे और आपने पूरे कितने रुपए दिये यानि मैंने कोई चीज पांच सु रुपए में इस स्वेटर खरी दी तो क्या लिखेंगे इस प्रकास से आप फोर लिखेंगे आगे देखेगा अंब्रेला ओवर हीज है पहुत अच्छा एक जंपल था मैंने आपको ले लिया देर इस नो अंब्रेला ओवर हीज है टास थोड़ी ना होता है नहीं होता है नो रूफ अबव और ओवर हीज है दोनु प्रियोग ठीक होते हैं उसके सर पे कोई छत नहीं है there are so many in the world who do not have roof over their head संसार में बहुत सारे लोग हैं जिनके चछत पे जिनके सर पे क्या नहीं है चछत नहीं है over his head लिखेंगे तब भी ठीक है above his head लिखेंगे तब भी ठीक है a child is walking behind his mother एक बच्चा अपनी मा के पीछे पीछे जा रहा है तब क्या लिखेंगे behind his mother run behind आपने अभी sentence पढ़े थे the police was running behind the thief ठीक है above me in rank मैं आपको बताया था कि कोई आदमी किसी में rank में उपर होता है तब आप क्या कहेंगे above मेरे से उची rank पे है above me in rank कोई भी हो सकता है the principal हो सकता है teacher हो सकता है और किसी भी भाग में हो सकते है तब क्या लिखेंगे above लिखेंगे the house is under repair ये house क्या है under repair exam में पूछा हुआ अभी house क्या चल रहा है repair में the case is under consideration इस case पे अभी विचार चल रहा है ये घर अभी repair पे है the road is under repair ऐसा exam में पूछा जाता है this road ये फिर the road the road is under repair the road is under repair ये road under repair चीक है ये case under consideration है उसके बाद देखेगा the leaves are falling from the tree ये पतियां कहां से गिर रही है पेड से गिर रही है यहां आप falling off भी लिख सकते है क्या लिख सकते है off भी लिख सकते है कोई समस्या नहीं है दोनों ठीक है उसके बाद she is rather tall for her age ये फोर का एक अच्छाप योग है ठीक है वो अपनी age से जादा लंबी है ठीक है for his age लिखेंगे इसमे ठीक है from her age नहीं लिखेंगे for her age यानि जितनी उसकी age में लंबाई होनी चीद थी उससे जादा लंबी है क्या लिखेंगे he is he is clever C E C L E V C is he is clever then he is then का लिखेंगे फोर फोर की ज़िखेंगे for then कि स्थां पी ये प्रियोग वाई फोर का for he is clever C L E he is clever for his age he is clever for his age अपनी age से बड़ा तो क्या लिखेंगे फोर का प्रियोग कर देंगे समझ में आ गया फोर अगे लिखेंगा a book on English grammar on any about के बारे में this is a book about English grammar plane is flying above the clouds यह हम देख चुके थे comparison के दो में clouds से उपर ठीक है तो किस का प्रियोग करेंगे अबव का treaty between five grades between का प्रियोग के दो से ज़्यादा के अर्थ में कैसे होता है वो समझाया हुआ है there are fifty mudders कितने हैं fifty mudders हैं this year against की तुलना में इस बार पचास mudder हैं किस की तुलना में against a hundred last year यह against का प्रियोग कर देख की तुलना के अर्थ में I completed five chapters against I completed five chapters today आज मैंने पांक चेपटर पूरे किये against for yesterday चार के खिलाब कल कितने किये थे चार आज कितने किये है पांच यहनि तुलना के अर्थ में किसका प्रियोग के जाता है अगेंस्ट का प्रियोग क्या दता है आगे देखीगा He is behind पीछे रह जाना किसी से पीछे रह जाना performance वगरा में पीछे रह जाना उसके लिए भी behind करते हैं He is behind others in the class Class में वो बाकी लोगों से पीछे है आपको किसी को भी पीछे नहीं रहना है आपको किसी को भी किसी लोग से पीछे नहीं रहना है My students cannot remain behind others मेरे बच्चे किसी से पीछे नहीं रह सकते हैं By check कोई समाना by hand कोई चीज आपने by hand दिया तब क्या लिखेंगे By hand आपने पैमेंट किस से किया By check C-H-E-Q-E लेकिन in case अगर आपको cash में देना है तब किसका प्रियोग करेंगे In case उसके बाद देखेगा We won by three goals तीन goals हमझे चे margin बताने के लिए तो वहाँ by का प्रियोग किया जाता है Lying in the bed शुरुमे में आपको बताया था इनका प्रियोग होगा Sitting on the bed बैठे रहने के लिए ओन का नहीं तो इनका प्रियोग होगा For 50 rupees ये देखो थोड़े देर पहले बताया था For 50 rupees और At 50 rupees एडेजन समझगे For 50 rupees कोई समाना आप कितनी रुपे में लाते हो For कहेंगे कितनी दर की इसाब से लाते हो तब क्या कहेंगे At 50 rupees एडेजन अंतर समझगे कोई आदनी गाड़ी चला रहा है 50 किलोमेटर परती घंटा की रफसार से तो क्या लिखेंगे At 50 km an hour दर बता रहा है वो तो क्या लिखेंगे At 50 km an hour ठीक है He is driving वो चला रहा है किस दर से At 50 km an hour ये भी बहुत स्यांदार परियोग है बहुत ही स्यांदार है कई बच्चों के confused रहता है Since last week तब since का परियोग करेंगे लेकिन यदि last से पहले article दे आजाए तब किसका परियोग करेंगे For the last week ध्याम दीजिगा यदि आपके पास सिरफ last week है कई बच्चे पूछते है किस लास्ट से पहले क्या आएगा Since आएगा ये 4 आएगा तो सुनो बेटा Since आएगा तब इससे पहले article दे नहीं है तब और यदि इससे पहले article दे है तब क्याएगा 4 आएगा मैंने एक जंपल भी लिखे है या I have been ill since last week देखेगा I have been ill for the last week Since last week और for the last week आगे देखेगा He is off duty now अब वो duty पे नहीं है On duty, off duty It is quarter to nine याने quarter to nine टाइम बताने के लिए करते हैं quarter to nine A boy with long hair लंबे वालो वाला Girl with blue eyes एक लड़के blue eyes वाली तो इस प्रकार से आज की इस class में हमने preposition का revision करने की कोशिस के लगबग सभी अच्छे example समने लिए सभी preposition को complete किया यदि आपको ठीक लगा हो तो अपने साथियों के साथ जरूर से जरूर साथा कर दीजिएगा Thank you Thank you very much